नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबको मेरे इस YouTube channel sn ki pathshala पर। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक लेसन की जिसका नाम है Princess September और ये लिखा गया है William Somerset Maugham के द्वारा। याद रखिए ये Bengal Board class 8 का लेसन 5 है। इसके पहले के जितने भी लेसन हैं वो मैं अपलोड कर चुका हूँ, बहुत ही अच्छे से वर्ड बाय वर्ड हर एक वर्ड का मीनिंग समझाते हुए, ताकि आप इसे ईजिली रिलेट कर सकें, साथ में बहुत सारे नए शब्दों को सीख सकें और अपने English को इन्हांस कर सकें। स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को बिना किसी देरी के। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ लिखा हुआ है लेसन 5 Princess September। लिखा किसका गया है? William Somerset Maugham के द्वारा। इनका हाफ नेम देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है और फुल नेम के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर देख लेंगे विलियम लिखा हुआ है। चलिए स्टार्ट करते हैं राइटर के बारे में थोड़ा जानना। William Somerset Maugham, who was born in 1874 and died in 1965, was a British playwright, novelist and short story writer. तो जिनको हम William Maugham को कहते हैं, जिनकी बात कर रहे हैं, उनका जन्म 1874 ईस्वी में और मृत्यु 1965 ईस्वी में हुई। वो एक ब्रिटिश प्ले राइट थे। प्ले राइट मतलब नाटककार, नॉवेलिस्ट माने साहित्यकार एंड शॉर्ट स्टोरी राइटर मतलब एक लघु कथाकार भी थे, माने छोटी छोटी कहानियां भी लिखा करते थे। During and after the wars, समझ थोड़ा बात समझिएगा ध्यान से कि ड्यूरिंग मतलब होता है के दौरान, आफ्टर के बाद, किसके? वॉर्स यानी कि युद्ध के समय, युद्ध के दौरान और युद्ध के बाद। उसके बाद लिखा हुआ है he travel to India and South East Asia. तो ये युद्ध में शामिल रहे हैं और उसके बाद इन्होंने क्या किया, अपने मन में ठानी कि ये यात्रा करेंगे और यात्रा करने के लिए इन्होंने स्टार्ट किया यात्रा कहाँ का, इंडिया का और साउथ ईस्ट एशिया का। Of Human Bondage is regarded as Maugham's most important novel. अब इनके बारे में आप जान ही चुके हैं, तो जानिए इनके द्वारा लिखा गया एक नोवेल है जिसका नाम है ह्यूमन बॉन्डेज। वैसे ह्यूमन बॉन्डेज का मतलब होता है मनुष्य के अंदर जब एक दूसरे को मतलब जो बंधन होता है ना उसी को बॉन्डेज कहते हैं। तो ह्यूमन माने मनुष्य का जो बंधन होता है उसके बारे में, उसी को रिगार्ड किया जाता है, माने माना जाता है as Maugham's most important novel, यानी सबसे इंपॉर्टेंट नोवेल के रूप में। His other important works include the Razor's Edge. Razor मतलब समझते ही हैं, जिसे हम लोग दाढ़ी बनाने के काम में यूज़ किया जाता है, आप सुने होंगे दाढ़ी माने बियर्ड को, ठीक है। तो उसके एज किनारे की बात की गई है, the moon and the sixpence etcetera. अब ये सब जो नाम बताए गए हैं ये इनके द्वारा लिखे हुए कुछ बुक्स हैं, कुछ स्टोरीज हैं, नॉवेल्स हैं, ठीक है। The present text is an adapted version of his short story of the same name. इन इस सेम नेम, सेम नेम जब भी बोला जाए समझ जाइए कि इसी नाम से इनकी एक स्टोरी है और उसी से इसको लिया गया है, मतलब जस्ट उसको लेकर के छाप दिया गया है, आपके इस बोर्ड में दिया गया है। इसका नाम है W B S E, West Bengal Board of Secondary Education और वेस्ट बंगाल काउंसिल के द्वारा यह निर्धारित किया गया है और आपको दिया गया है पढ़ने के लिए आपके सिलेबस में। साथ में कुछ क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया जा, कर लिया जाए इस चैप्टर को पढ़ने से पहले, जिससे कि इसके अंदर के आने वाली बातों पर थोड़ा सा हम प्रकाश डाल सकें।
पहला बात है, how do you think our life would be, आपको क्या लगता है हमारा जीवन होता if we had no friends, हमारे पास कोई दोस्त ना हो, to share our joys and sorrows with, जिसके साथ अपने दुख और सुख को बांट सकें। ये आपको बताना है, कमेंट सेक्शन में मन करे तो आप लिख सकते हैं अगर आपके पास टाइम हो तो। आजकल के तो टाइम में मुश्किल ही होता है एक कमेंट को देखना या पढ़ना, क्योंकि सभी को समझ में आता ही नहीं है कि कमेंट करे क्या, क्या सीख रहे हैं उनको यही पता नहीं होता है, बस केवल सीख रहे हैं, भेड़ों के झुंड में मैं करते हुए दौड़ते जा रहे हैं। आगे के बारे में देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, observe and state the difference in your feelings when. आपको क्या करना है, ऑब्जर्व यानी कि बढ़िया से देखना है, एकदम ध्यान लगा करके। स्टेट करने का मतलब होता है एंड बताना है the difference in your feeling, आपके अंदर फीलिंग्स में क्या बदलाव आती है उसको। व्हेन, दो बातें दी गई है। पहला है you are looking at a distance tree from your window, अपने घर के खिड़की पर बैठ करके आप वहां से जब बाहर दूर एक पेड़ को देखते हैं तो आपको कैसा लगता है। दूसरा है you go and sit under that tree, that very tree. और अगर एक और फीलिंग बताई गई है कि आपको मन किया, आप गए और उस पेड़ के नीचे बैठ गए। अब इन दो चीज़ों के बारे में बात की गई है। आपको पेड़ पसंद है तो आप पेड़ अपने घर में से ही देख, देखते हैं, वो बात ज़रूरी है, या उस पेड़ पर आपको पसंद है तो जा करके आप उसके नीचे बैठे, ये ज़रूरी है। यही यहाँ सोचने के लिए कहा गया है। अब क्यों कहा गया है इसका आंसर मैं आपको अभी नहीं बताने वाला हूँ, स्टोरी पढ़िए, समझ में आ जाएगा अपने आप, और नहीं आया तो लास्ट में मैं आपको बता दूंगा दोनों फीलिंग्स में क्या डिफरेंस है। स्टार्ट करते हैं स्टोरी को। Princess September, the daughter of king of Siam. तो सियम के जो राजा हैं उनकी बेटी जिनका नाम है Princess September, डॉटर का मतलब पुत्री या बेटी, वॉज वेरी अनहैप्पी, वो बहुत ज़्यादा नाखुश है, मतलब सैड है, बहुत ज़्यादा वो दुखी है। Princess September जो है वो बहुत ज़्यादा दुखी है। क्यों है भाई? She was weeping alone one day in her room. एक दिन की बात है, वो अपने रूम में अकेले, अलोन का मतलब अकेला, वीपिंग मतलब रो रही थी, one day in her own room, अपने ही कमरे में, when she saw a little bird hop in. तब उन्होंने क्या देखा उसी समय कि एक छोटी सी पक्षी, हॉप का मतलब होता है फुदकना, फुदक करके देखते हैं पक्षियाँ उड़ती हैं फिर कहीं जाकर बैठ जाती हैं, फिर उड़ती हैं फिर बैठ जाती हैं, इसी को कहते हैं हॉपिंग। तो होप करते हुए एक पक्षी उनके कमरे में तभी आती है जिस दिन वो दुखी थी। तो ये एक दिन का बात बताया जा रहा है स्टोरी में। Then the little bird began to sing, और वहां आकर के वो छोटी सी पक्षी गाना स्टार्ट की। अब मुझे पता नहीं वो कौन सा गाना गा रही थी, लेकिन हाँ मुझे इतना पता है कि ट्विटरिंग का साउंड कहते हैं पक्षियों की मिठास, मीठी आवाज़ को। तो वो चहचहा रही थी मीठी साउंड में।
He sang a beautiful song. अब उस बर्ड ने एक बहुत, यानी मेल कंसिडर कर, कर, क्या कर दिया गया है कि वो जो बर्ड थी, जिसको था हम लोग कह सकते हैं अब, वो क्या थी, ही माने मेल, मेल बर्ड था वो। He sang a beautiful song, उसने गाया एक बहुत सुंदर गाना, all about the lake in the king's garden, उस लेक के बारे में, लेक माने झर, झरने के बारे में, कौन से, जो किंग्स के ही गार्डन में है, एंड द विलो ट्री, और विलो के पेड़ के बारे में, reflected in the still water, जो ठहरे हुए पानी में जिसकी परछाई दिखती है और चमकती है, रिफ्लेक्टेड माने चमकना या प्रतिबिंब दिखना, वो सब अपने गाने में उन लाइनों में वो यूज़ कर रही है। कौन सी, वो छोटी सी, यानी कर रहा है छोटा सा पक्षी। व्हेन ही हैड फिनिश्ड, और जब वो ख़त्म कर लिया गाना, the princess was not crying any more. अब क्या था कि प्रिंसेस रो नहीं रही थी, मतलब अब उनका रोना खत्म हो चुका था। एनी मोर का मतलब और आगे। That was a very nice song she said. उन्होंने क्या कहा कि ये तो बहुत सुंदर गाना था। That was a very nice song, वो बहुत सुंदर गाना था। Would you want me to live with you, said the little bird. तभी छोटी सी पक्षी ने कहा कि क्या आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ रहूं, या क्या आप चाहती हैं कि मैं आपके साथ रहूं। Would you want to live with you, to, uh, want me to live with you. Clear हो गया होगा, आगे बढ़िए। Princess September clapped her hands with delight. Princess September ने अपने हाथों से क्या की, तालियां बजाना स्टार्ट की। तो वो क्लैप करने लगी, विथ डिलाइट माने खुश होकर के। उस जिस पक्षी के गाने ने उनको बहुत खुश किया था, अब वही पक्षी कह रहा है कि क्या मैं आपके साथ रह सकता हूँ क्या। तो जाहिर सी बात है, खुशी की बात उनके आंखों में दिखी ही, दिखने वाली बात भी है। When she woke the next day, जब वो अगले दिन सुबह उठी, the little bird was still sitting there. वो छोटा सा पक्षी अभी भी, स्टिल मतलब अभी भी वहीं बैठा हुआ था। And as she opened her eyes, और जैसे ही, एज का मतलब हो गया जैसे ही, शी ओपेंड हर आईज, अपने आंखों को खोला, ही सेड गुड मॉर्निंग, उसने क्या कहा, सुप्रभात राजकुमारी। She stretched out the first finger of her right hand so that it served as a pinch, sorry perch. Perch का मतलब याद रखिए, जैसे मान लीजिए एक टहनी है पेड़ की, सर, ठीक है, कई टहनियाँ होती हैं, उनमें से एक टहनी पर एक पक्षी आकर बैठ गई। बैठने का इस प्रक्रिया को ही पर्च कहा जाता है। क्लियर हो गया? तो वो क्या की, she stretched the first finger of her right hand. तो उन राजकुमारी ने क्या किया, स्ट्रेच्ड आउट, फैलाया अपने हा, दाहिने हाथ के एक अंगुली को, अंगुली को किस लिए, ताकि वो पक्षी आ करके उस पर बैठ सके।
क्लियर हो गया होगा। The little bird flew down and sat on it. छोटे से पक्षी क्या की, फ्लू डाउन, उड़ते हुए नीचे आई और उस पर बैठ गई। सेट ऑन इट का मतलब उस पर बैठ जाना, अब फ्लू डाउन का मतलब नीचे उड़ते हुए आना। Then she went through the palace and called on each of the princes in turn. उसके बाद देन शी वेंट आउट, उसके बाद कौन, सी मतलब कौन, कंफर्म है, बर्ड तो नहीं हो सकता कि उसके लिए ही यूज किया जा रहा है। तो ये राजकुमारी हर एक दूसरी राजकुमारियों के कमरे में जाने लगी, उस महल में जो थी, और उनको बताने लगी इसके बारे में, बुलाने लगी। And for each of the princes the little bird sang a different song. और हर एक राजकुमारी के लिए उस लिटिल बर्ड ने एक अलग ही गाना गाया। डिफरेंट सॉन्ग का मतलब अलग अलग गाना गाया। क्लियर है? यहाँ पर आप एक बहुत सुंदर सा तस्वीर देख सकते हैं जहाँ एक लिटिल बर्ड एक राजकुमारी के कमरे में उनके बेड के ऊपर बैठी हुई दिख रही है, बैठा हुआ दिख रहा है छोटा सा पक्षी। आगे बढ़ते हैं। The other princesses, princesses were jealous and visited September together. जितनी भी दूसरी अदर मतलब राजकुमारियां थी, प्रिंसेसेस या प्रिंसेसेस, वो क्या होने लगी, जेलस होने लगी, जलने लगी। क्यों जलने लगी उनसे? क्योंकि उनके पास एक ऐसा पक्षी था जो बहुत सुंदर गाना गाता था, इसीलिए वो सब मिल करके विजिटेड, मिलने गई। किससे? सितंबर से, जिसका नाम था Princess September, जो राजकुमारी दुखी थी शुरू में, उसी के बारे में बात हो रहा है। एक साथ। Well my dear they said, उन्होंने कहा ठीक है मेरी प्यारी बहन, your little bird flies in and out just as he likes. उन्होंने क्या कहा, अब वो आग लगाएँगी, कैसे सोचिएगा कि तुम्हारा तो ये छोटा जो पक्षी है ये तो जैसे मन करता है, एज ही लाइक्स मतलब जैसा इसको पसंद आता है ये वैसे ही अंदर आ जाता है, बाहर चला जाता है, जब इसका मूड करता है तब ये वैसा करता है। They looked round the room, उन्होंने रूम में देखा। Where is your bird now they said, और उन्होंने कहा कि तुम्हारा बर्ड अभी कहाँ है, ये तुम्हारा पक्षी जो है वो अभी कहाँ है। He is gone off to visit his home said September. तभी सितंबर ने कहा कि वो तो गॉन ऑफ, दूर गया है, विजिट करने के लिए अपने घर वालों से, अपने घर में, मतलब उसका जो घर वहाँ। And what makes you think he will come back, ask the other princess. जितनी अदर राजकुमारियाँ थीं उन्होंने क्या कहा कि तुम ऐसा क्या है, मैंने तुमको ऐसा क्यों लगता है कि वो जो है वापस आएगा, he will come back, वापस आने का होगा।
He always does come back, वो तो हमेशा ही वापस आता है, सेड सितंबर, सितंबर ने कहा। Well my dear said the princess, दूसरी प्रिंसेस ने कहा ठीक है मेरी प्यारी बहन, if you take our advice, अगर तुम हमारी एडवाइस लेना चाहो, pop him in, into the cage and keep him there, तुम उसे क्या करो, पॉप डाल दो। क्या करने बोला जा रहा है, पॉप करने के लिए, यानी कि रख देने के लिए, डाल देने के लिए, पुट करने के लिए। Put him into the cage, cage का मतलब हो गया पिंजरा, और उसमें रखने को कहेंगे pop, put. And keep him there, और उसे वहीं बंद रखो, मतलब उस पिंजरे में ही रखो। But I like to have him fly around the room said the princess. लेकिन पहले तो Princess September जो थी उसने कहा कि बट I like, मुझे पसंद है, टू हैव हिम फ्लाई, कि मैं उसे उड़ने दूं अराउंड द रूम, इस रूम में चारों तरफ। I think is it clear for you all. Move to the next. They got up. Oh sorry, actually I missed a line. हाँ, safety first said her sisters ominously. उनकी जो बहनें थी उन्होंने वार्निंग के मैनर में ये कहा, चेतावनी देते हुए ये कहा कि सेफ्टी फर्स्ट, अगर मान लेते हैं वो पक्षी वापस नहीं आया और आया भी अगर कभी उसका मन किया तो उड़ के चला गया, दोबारा कभी आया नहीं तो, तो सेफ्टी फर्स्ट मतलब तुम उसे उसके अंदर डाल दो, नहीं तो कभी वो उड़ के चला जाएगा तुम बिना बताए। इतना समझ में आ गया होगा। They got up and walked out of the room. चूँकि वो जल गई थी कि इसके पास इतना सुंदर एक पक्षी है जो इतना सुंदर मधुर आवाज़ में गाना गाता है जिससे सारी दुख परेशानियां दूर होने जैसे लगती है, तो उनको जेलस हुआ और उन्होंने इसको आग लगा दिया, भड़का दिया, ताकि ये कुछ ऐसा करे कि वो पक्षी दुखी हो जाए और गाना गाना छोड़ दे। So they got up and walked out of the room. उन्होंने क्या किया, वो अब चली गई, इसके बाद उठी वहाँ से और उस रूम से चली गई। शेकिंग देयर हैंड्स, हाथ मिला करके, and they left September very uneasy. Uneasy का मतलब होता है अशांत। वो चली तो गई लेकिन Princess September के मन में अशांति को भर गई, चिंता को भर गई। किसके बारे में? उस पक्षी को लेकर के। It seemed to her that the little bird was away a long time. अब उसको ऐसा लगने लगा कि, ऐसा प्रतीत होने लगा, सीम्ड टू का मतलब हो गया प्रतीत होना, कि वो जो छोटा सा पक्षी है वो काफ़ी लंबे समय से उससे दूर है, अवे है। And she could not think what he was doing, और वो ये भी नहीं समझ पा रही थी कि आखिर वो कर क्या रहा है इतने देर से, वो मुझसे मिलने आया क्यों नहीं। ही माइट फॉरगेट हर, वो सोच रही है कि शायद उस, वो मुझे भूल गया है। और he might take a fancy to someone else, और हो सकता है वो किसी और को लुभाने में लगा हुआ है। फैंसी का मतलब होता है किसी और के मनोरंजन, मनोरंजन करना, उसको लुभाना, ठीक है, या पसंद करना। यानी अब वो Princess September को पसंद नहीं करता, ऐसा उन्हें फील होने लगा। कब? जब किसी और की बातों को उन्होंने सुना और अपने मन की बात को सुनना नकार दिया, उनके मन में भी अब उस पक्षी को लेकर के चिंताएं आने लगी तब।
आगे बढ़ते हैं, स्टोरी को कंटिन्यू करके कंप्लीट ही कर डालते हैं। ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें एक लेसन भी छुपा हुआ है। Suddenly September heard a tweet tweet just behind her ear. Suddenly माने अचानक से, तुरंत उसी समय जब वो इतनी चिंतित थी, सोच रही थी उसके बारे में, तभी एक आवाज़ आती है ट्वीट ट्वीट की। मैंने पहले ही बोला था पक्षियों के आवाज़ को क्या कहते हैं, ट्विटरिंग, ट्वीट ट्वीट यानी चीची, जो भी आप कहते होंगे। अपने कानों के पीछे उन्हें सुनाई दिया, बिहाइंड हर ईयर्स, कानों के पीछे। The bird had come in quietly, वो जो पक्षी था वो काफ़ी चुपके से वहां उनके पास आ गया। September felt her heart go thump thump against her chest. अचानक से सितंबर को ऐसा फील हुआ जैसे कि उनका दिल बहुत जोरों से धड़क रहा है। थम थम का मतलब हुआ चेस्ट में उनके, यानी सीने में उनका दिल काफ़ी तेज धड़क रहा है। And she made up her mind, और उन्होंने क्या अपने दिमाग में बना लिया, मेड अप माइंड का मतलब होता है दिमाग को ऐसा करने के लिए मजबूर करना या बना देना। To take no more risk, कि अब वो और दोबारा रिस्क नहीं लेंगी, मतलब इस पक्षी को अब वो छोड़ेंगी नहीं, वो जाने ही नहीं देंगी इसे, वो यहीं रहेगा। She put up her hand and took hold of the bird. उन्होंने क्या किया, she put up her hand मतलब अपने हाथों को उठाया और उस बर्ड को पकड़ लिया। The bird was quite used to this. Bird जो थी वो काफ़ी इस चीज़ से मतलब परिचित थी, मतलब इसके पहले भी सितंबर ने कई बार उसे अपने हाथों में पकड़ा था, तो उसे इसका कोई टेंशन नहीं था, ठीक है, उसे कुछ भी दिक्कत नहीं हुआ। So he suspected nothing. So उस पक्षी ने कोई भी संदेह नहीं किया कि आखिर ये मुझे क्यों पकड़ रही है। <clears throat> आगे, he was surprised when she carried him to the cage. वो तो तब चौंक गया जब उसे वो ले करके गई, carried him to the cage, एक पिंजड़े के पास, एक पिंजड़े के पास जिसके बारे में वो लोग बात कर रहे थे। पुट हिम इन, उसको उस पिंजड़े के अंदर रख दिया, and shut the door on him, और उसको उस पिंजड़े में बंद कर दिया, मतलब उसको पूरी तरह से उसमें लॉक कर दिया। He hopped up on the ivory perch and said, what is wrong? ध्यान रखिएगा, वो बहुत तेज़ी से उस पिंजड़े में कूदना स्टार्ट किया, वो काफ़ी तेज़ कूदता रहा, ठीक है। इवोरी का मतलब अ हार्ड, एक कड़ा, येलोइश मतलब पीले रंग का material, made from the tusk of an elephant, हाथी के दांत से बना हुआ, ऐसा लग रहा था कि वो क्या हो, एक पिंजरा हो, उतना वैसा कड़ा एकदम, मतलब ये पिंजरा इसके लिए बनाया गया था। एक काफ़ी सुंदर रूम बनाने की कोशिश की गई थी उस बर्ड के लिए, बट क्या पसंद आएगा उसे, देखते हैं। कहानी अभी चालू है, समझिए आप भी, और क्या इसमें आपको सोचने की बात है वो भी मन में रखिए।
Perch and said what is wrong. उसने कहा क्या हुआ। वो बार बार उसके अंदर कूदा, बाहर निकलने की कोशिश किया, लेकिन नहीं निकल पाया। जब नहीं निकल पाया तो कहता है व्हाट इज रॉन्ग, आखिर क्या हुआ। September said some of mama's cats are prowling about tonight and I think you are much safer out here. September तब उससे झूठ कहती है। क्या कहती है कि मेरी मम्मी की कुछ बिल्लियाँ आज प्रॉलिंग पर निकल रही हैं, शिकार पर निकल रही हैं। एंड आई थिंक, और मुझे लगता है, यू आर मच सेफर, तुम क्या हो, ज़्यादा सेफर हो, सुरक्षित हो, आउट हेयर, यहाँ पर। Well just for this once I don't mind. ओह ठीक है, बस केवल एक ही दिन के बात बात है, ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे बुरा नहीं लगा। आई डोंट माइंड मतलब ठीक है, कोई बात नहीं, मुझे बुरा नहीं लगा। सेड द लिटिल बर्ड, छोटे से पक्षी ने कहा। So long as you let me out in the morning, so long as, इसका मतलब तो ये हुआ कि आप मुझे सुबह में इससे निकाल ही देंगी। He ate a very good supper, उसने बहुत अच्छे से खाना खाया। एंड बिगेन टू सिंग, और फिर से गाना स्टार्ट किया। But it in the middle of his song he stopped, लेकिन गाने के बीच में ही वो रुक गया। I don't know what the matter with me is, he said. उसने कहा मुझे पता नहीं मेरे साथ क्या हुआ। But I don't feel like singing tonight, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि मैं आज गा सकता हूँ। I don't feel like singing, ठीक है ना, I don't feel like doing something, मतलब कुछ भी, मैं आज कुछ करने के मूड में या गाने के मूड में नहीं हूँ। Very well said September, September ने कहा ठीक है, गो टू स्लीप इंस्टेड, तो ठीक है इसके जगह तुम, इंस्टेड माने इसके जगह तुम सो जाओ, आराम करो। Clear. So he put this head under his wing and in a minute was fast asleep. Fast asleep का मतलब होता है गहरी नींद में सोना। तो उस पक्षी ने अपने हेड को अपने विंग्स के अंदर घुसा लिया, माने पक्ष पंखों से ढक लिया अपने सिर को, एंड एक ही मिनट के अंदर वो सो गया। September went to sleep too, September भी सोने चली गई। अब यहाँ देख सकते हैं यहाँ टी डब्ल्यू टू का मतलब यूज़ हुआ है, लेकिन यहाँ इसका मीनिंग भी होगा, सितंबर भी सोने चली गई। But when the dawn broke, लेकिन जब भोर हुआ, सुबह हुई, she was awakened by the little bird calling her at the top of his voice, wake up wake up he said. लेकिन जैसे ही भोर हुआ तो उनको सितंबर को उठाया गया by the little bird calling, छोटी पक्षी के आवाज़ के द्वारा, जो क्या कह रहा था, अपने पूरे एकदम चरम सीमा पर आवाज़ पर बहुत तेज चिल्ला करके, at the top of his voice का मतलब बहुत जोर जोर से, वेक अप वेक अप, उठ जाओ उठ जाओ, he said. Open the door, दरवाजे को खोल दो, of the of this cage, इस केज के, इस पिंजरे के, एंड लेट मी आउट, और मुझे बाहर जाने दो।
I want to have a good fly while the dew is still wet on the ground. I want to have, I want to have, मैं करना चाहता हूँ। क्या करना चाहता हूँ? अ गुड फ्लाई, मतलब मैं उड़ना चाहता हूँ। वाइल जब तक ही, मतलब क्या है, ड्यू, ड्यू मतलब ओस, जमी हुई है, वेट है, गीली है ग्राउंड पर, उस समय उड़ने का मज़ा ही कुछ और है, वो कहना चाहता हूँ। You are much better off where you are, said September. तभी सितंबर ने कहा कि तुम जहाँ हो तुम उस जगह पर मच बेटर हो, मतलब बहुत ज़्यादा सही हो। You have a beautiful golden cage, तो तुम्हारे पास क्या है, बहुत ही सुंदर सोने का cage. Let me out, let me out, said the little bird. Little bird छोटी चिड़िया ने कहा, मुझे बाहर जाने दो, मुझे बाहर जाने दो। You will have 3 meals a day, तुमको मिलता है 3 वक्त का खाना एक दिन में। You will have nothing to worry, तुम्हारे पास चिंता करने के लिए कोई चीज़ नहीं है। नथिंग टू वरी का मतलब होता है चिंता करने के लिए तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है। फ्रॉम मॉर्निंग टिल नाइट, सुबह से, याद रखिएगा फ्रॉम मॉर्निंग टिल नाइट का मतलब हुआ सुबह से रात तक। And you can sing to your heart's content, और यहाँ तुम जितना चाहो उतना गा सकते हो, जब तक तुम्हारा मन नहीं भरता तब तक गा सकते हो, तुम्हें कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं। क्यों? क्योंकि तुम्हारे पास कोई काम नहीं बचता है। The little bird try to slip through the bars, bars मतलब वो सलाखें जिसमें वो पिंजड़े में कैद है, उनसे वो बाहर निकलना चाहता है स्लिप होकर के। बट क्या लगता है पॉसिबल है? बट ही कुडंट, लेकिन वो निकल नहीं पाया। He beat against the door but of course he couldn't open it. उसने दरवाजे पर अपने सिर को बार बार मारा लेकिन वो इसे खोल नहीं पाया। He began to cry again, फिर से चिल्लाने लगा, let me out, let me out, मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो। I have only put you in this cage because I am so fond of you, princess कहती है, सेड सितंबर प्रिंसेस। वो क्या कही कि I have only put you, मैंने केवल तुम्हें इस रखा है, इन द केज, इस पिंजड़े में, बिकॉज क्योंकि I am so fond of you, मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, मेरा तुमसे बहुत ज़्यादा लगाव है, इसलिए मैंने तुम्हें रखा है। But the little bird stood in the corner of his cage, लेकिन उस पिंजड़े के कोने में वो छोटा सा पक्षी खड़ा है। Looking out at the blue sky, आसमान के तरफ देखते हुए, नीले आसमान की तरफ। एंड नेवर सेंग अ नोट, और कुछ नहीं गाता, एक भी नोट मतलब नहीं निकलती, उसकी आवाज़ नहीं निकलती। Why don't you sing and forget your troubles, said September. September ने कहा तुम गाना क्यों नहीं गाते और भूल जाते तुम भी अपने सारे परेशानियों को, जैसे मैं तुम्हारे गाने को सुनकर के अपने सारी परेशानियों को भूल जाती हूँ।
How can I sing, answered the bird. Bird ने उत्तर दिया, मैं कैसे गा सकता हूँ। I want to see the trees, मैं देखना चाहता हूँ पेड़ों को, लेक झरनों को, एंड द ग्रीन राइस और हरे हरे चावल के खेतों को जिसमें चावल उग रही है, ग्रोइंग इन द फील्ड्स, जो उग रही हैं फील्ड्स में। If that's all you want I will take you for a walk, said September. तब सितंबर ने कहा कि अगर तुम्हें यही चाहिए तो मैं तुम्हें क्या करूँगी, ले करके चली जाऊँगी। कहाँ? घूमने के लिए। क्लियर हो गया आई थिंक। आगे की स्टोरी में चलते हैं, इसको भी समझने की कोशिश करते हैं अच्छे से। She picked up the cage and walked down to the lake round which grew the willow tree. She picked up, तभी सितंबर ने उस केज को उठाया, and walked down to the lake, और चलते हुए चली गई उस लेक के तरफ, which, which grew the willow tree, जहाँ पर उगते हैं, वेयर ग्रू माने बढ़ते हैं, उगते हैं विलो के पेड़। She stood at the edge of the rice field, वो खड़ी है अभी भी, कहाँ? शी स्टूड, वो खड़ी हुई, एट द एज, किनारे पर राइस फील्ड के, that stretched as far as the eyes could see, जो फैला हुआ है उतनी दूरी तक जहाँ तक आंखें देख सकती हैं। तो एज फार एज याद कर लीजिए, इसे बहुत इंपॉर्टेंट है, जितना दूर हो सके, जहाँ तक आंखें देख सके। I will take you out every day, मैं तुम्हें रोज ऐसे ही बाहर लेकर आऊँगी। शी सेड, उन्होंने कहा, आई लव यू, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, and I only want to make you happy, और मैं केवल चाहती हूँ तुम्हें खुश करना। It is not the same thing, said the little bird. छोटे पक्षी ने कहा ये सेम चीज़ नहीं है। It is not the same thing का मतलब ये सेम नहीं है, आप मुझे प्यार करती हैं लेकिन ये प्यार जब मुझे बंद करके किया जाए इस पिंजड़े में, उसमें और जो मैं पहले था उसमें डिफरेंस है। The rice fields and the lake and the willow trees look quite different. आज मुझे ये राइस के जो फील्ड्स हैं, चावल के जो खेत हैं, जो लेक है और दो विलो, जो विलो ट्री मुझे दिख रहा है, लुक क्वाइट डिफरेंट, ये पर्याप्त अलग दिख रहे हैं मुझे। When you see them through the bars of a cage, जब तुम इन्हें एक बार्स से, एक पिंजड़े के भीतर से देखती हो, सलाखों के भीतर से देखती हो तो। So she brought him home again and gave him supper, वो उसे वापस घर लेकर आई और उसे खाना दी परोसी। But he wouldn't eat a thing, लेकिन उसने कुछ नहीं खाया। द प्रिंसेस वाज एंग्शियस, तब चिंतित हो गई हमारी राजकुमारी। Perhaps he will have got used to his cage by tomorrow, she thought. उन्होंने सोचा कि शायद कल तक वो अभ्यस्त हो जाए। यूज टू इट का मतलब होता है उसके मतलब अनुकूल खुद को ढाल ले और यहाँ रहने का उनका उसका मन हो जाए। वो ऐसा सोचती है। कब तक? कल तक। एक और दिन देती है उसको।
आगे देखिए, एंड नेक्स्ट डे, और अगले दिन, व्हेन शी वॉक, जब वो जगी, she cried out good morning in a cheerful voice, वो चिल्लाई तेज से गुड मॉर्निंग, बहुत ही एक खुशनुमा खुशी भरी आवाज़ में। चीयरफुल वॉइस का मतलब होता है बहुत खुश हो गए होता है। शी गॉट नो आंसर, लेकिन उसे कोई उत्तर नहीं मिला। She jumped out of the bed, वो बेड से तुरंत कूदी और and run to the cage, और पिंजरे की तरफ पहुंची। She gave a startled cry, she gave a startled cry, उसने प्रारंभ किया लगातार रोना। For there the little bird lay with his eye closed, क्योंकि वहाँ पर वो छोटा पक्षी ऐसे लेटा हुआ था जैसे मान लो मरा हुआ हो, आंखें बंद करके। And he looked as if, और वो ऐसा दिख रहा था, ही वर डेड, कि वो मर चुका है पूरी तरह से। She opened the door and lifted him out, उसने दरवाजे को खोला और उसे बाहर लिफ्ट करके उठाते हुए बाहर निकाला। She gave a sob of relief, उसने थोड़ा रिलीफ पहुंचाने की कोशिश की उसे। For she felt that his little heart was beating still, क्योंकि उसे ऐसा लगा कि इसका हार्ट अभी भी, छोटा सा दिल अभी भी धड़क रहा है। Wake up, wake up little bird, she said, उसने चिल्लाया कि उठ जाओ, उठ जाओ प्यारे छोटे से पक्षी। She began to cry and her tears fell on the little bird, वो रोना प्रारंभ कर दी और उसके आँख से आंसू छलक पड़े, जो गिरे कहाँ, उस छोटे से पक्षी पर। I can't sing unless I am free and I if I can not sing I die, he said. उसने, उस पक्षी ने कहा कि आई कैन नॉट सिंग, मैं नहीं गा सकता, अनलेस आई एम फ्री, जब तक कि मैं आज़ाद ना हो जाऊं। And if I can not sing, अगर मैं गा नहीं पाऊंगा तो मैं मर जाऊंगा। दैट मीन्स सेम है कि मैं फ्री नहीं होऊंगा तो मैं मर जाऊंगा। Then take your freedom, the princess said. The princess ने कहा ठीक है, ले लो अपनी आज़ादी, ले लो। I shut you in a golden cage because I loved you, मैंने तुम्हें बंद किया था इस सुनहरे पिंजरे में क्योंकि मैं तुमसे प्यार प्यार करती थी। And I wanted to have all you to myself, और मैं चाहती थी कि तुम केवल और केवल मेरे पास रहो, मेरे लिए रहो और मेरे लिए गाओ। But I never knew it, लेकिन मैं कभी नहीं जान सकी। इट वुड किल यू, कि यह तुम्हें मार डालेगा। गो फ्लाई, जाओ, उड़ जाओ। अवे अमोंग द ट्रीज, दूर दूर पेड़ों तक। That are around, that are round, जो चारों तरफ द लेक है वहां पर चारों तरफ उड़ो। And fly over the green rice fields, और उन जगहों तक भी उड़ते जाओ जहां तक ये हरे चावल के खेत फैले हुए हैं। I love you enough to let you be happy in your own way, मैं तुमसे इतना प्यार जरूर करती हूँ कि मैं तुम्हें छोड़ सकूँ। लेट यू बी हैप्पी, तुम्हारे खुशी के लिए मैं तुम्हें तुम्हारे अपने ढंग से जीने के लिए, तुम्हें जैसा पसंद है तुम उस तरह से जियो। She, she threw Open the window and gentle gently place the little bird on the sill. उन्होंने क्या किया, विंडो को खोला और उस छोटे से पक्षी को रख दिया विंडो सिल पर। Narrow shelf below a window, मतलब छोटा सा जगह जहाँ विंडो लगी होती है वहाँ पर जो फ्रेम होता है उसके ऊपर समझ लीजिए। I will come because I love you, मैं भी तो आपसे प्यार करता हूँ इसलिए मैं भी आऊँगा। लिटिल प्रिंसेस, छोटी राजकुमारी, सेड द बर्ड, पक्षी ने कहा। And I will sing you the loveliest song I know, मैं आपके लिए गाऊंगा वो सबसे प्यारा गाना जो मैं जानता हूँ। I shall go far away, मैं बहुत दूर जाने वाला हूँ, मैं बहुत दूर जाऊँगा। But I shall always come back, मैं कितना भी दूर क्यों ना चला जाऊँ, मैं हमेशा ही आपके पास वापस आऊँगा। And I shall never forget you, और मैं कभी नहीं भूलूंगा आपको। Then he opened his wings, और इसके बाद उसने अपने पंखों को फैलाया, खोला। And flew right away into the blue, और इस नीले आसमान में एकदम उसी क्षण उड़ गया। September, September kept her, September kept her window open. अब आज से सितंबर ने अपने विंडो को हमेशा के लिए खुला रहने लगा, खुला रखने लगी। डे एंड नाइट, दिनों रात। क्यों रखने लगी? So that the little bird might come into her room whenever he wished, कि वो लिटिल बर्ड उसके रूम में आ सके जब भी वो चाहे। क्या लगता है आपको, क्या समझे समझे हैं आप इस चैप्टर से? कहानी तो खत्म हो गई, लेकिन आपको क्या समझ आया? मेरा पहला ही क्वेश्चन था कि एक पेड़ के को देखना अपने घर से, और दूसरा था कि एक पेड़ के पास जाकर बैठना में क्या डिफरेंस है। और अगर आपको सलाखों के भीतर डाल दिया जाए, घर में ही कैद कर दिया जाए, तो क्या आप खुश रह पाएंगे? क्या आप जी पाएंगे? क्वेश्चन फिर आपके सामने है, आंसर भी आपको मिल चुका होगा। कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं अगर आपको पसंद आई हो मेरी इस स्टोरी को जिसको मैंने नरेट किया है, मेरे नरेशन का स्टाइल आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ में आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आगे आपको किस टॉपिक पर नया वीडियो चाहिए। इसके अलावा notice writing, report writing, letter writing, editor letter, letter to chairman, letter to post master, ये सभी अपलोडेड हैं। इसके अलावा एसे राइटिंग अपलोडेड है, नो, आप सभी को देख सकते हैं और अपने नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। Different different kind of things मेरे चैनल पर आपको रेगुलरली मिलती रहेगी इसी तरह से। तो और भी ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को हिट कर लें, ताकि जब भी कभी मैं वीडियो डालूँ आपको तुरंत मिल जाए। मिलेंगे ऐसे ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। टिल देन टेक केयर, जय हिंद।